आजादी का अमृत महोत्सव।
सामीन आदाब, AIRNXT प्रोग्राम का एक ताज़ा शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। सामीन, आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम लोकल टैलेंट को कोशिश करते हैं उभारने की, उन्हें मौका देते हैं कि एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म दें और वो अपने टैलेंट का, अपने हुनर का, अपनी काबिलियत का मुजाहिरा करें आप सबके सामने। हर बार ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में All India Radio Srinagar पेश करता है, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और स्कूल्स के साथ मिलकर। अब की बार हमें इश्तराक हासिल है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर का, जिनके साथ मिलकर आज का ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जा रहा है। तो आइए आगाज करते हैं प्रोग्राम का। जैसा कि आप जानते हैं, इसमें तीन अलग अलग सेगमेंट्स होते हैं। पहला सेगमेंट डिस्कशन होता है, दूसरा सेगमेंट होता है लोकल टैलेंट और तीसरा सेगमेंट होता है दिल की बात। आज भी हमारे साथ इसी यूनिवर्सिटी के तलबा तैयार हैं ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश करने के लिए। तो आइए सीधा चलते हैं इरम के पास, जो तैयार हैं आज का पहला सेगमेंट लेकर। जी हाँ, डिस्कशन। ओवर टू इरम।
बहुत बहुत शुक्रिया तबरेज़ आपका और सभी सुनने वालों का बहुत बहुत इस्तकबाल करते हैं। आज हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के Department ऑफ Convergent Journalism के तलबा आपसे मुखातिब होते हुए एक अहम मौजू के तहत बात करेंगे। मैं इरम हूँ और मेरे साथ मेरे और चार तलबा है जो आपसे अभी मुखातिब होंगे।
अस्सलाम वालेकुम, मैं इफ़रा श्रीनगर सफ़ाकदल इलाके से ताल्लुक़ रखती हूँ और मैं सेकेंड सेमेस्टर कन्वर्जेंट जर्नलिज्म की स्टूडेंट हूँ।
जी बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम अंसार हुसैन है और मैं ज़िला बडगाम के बुनहमा इलाके से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं इस वक्त सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के चौथे सेमेस्टर में ज़ेर तालीम हूँ।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़हद खान है और मेरा ताल्लुक श्रीनगर से है। हाल में मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से कन्वर्जेंट जर्नलिज्म में मास्टर्स कर रहा हूँ।
सुप्रभात सभी को, मैं राजस्थान से हूँ और यहाँ पे सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर में पढ़ाई कर रहा हूँ कन्वर्जेंट जर्नलिज्म Department में।
बहुत शुक्रिया इफ्रा, अंसार, सनवर और फ़हद आपकी इंट्रोडक्शन के लिए। सामाईन, पिछले 10 से 15 सालों में टेक्नोलॉजी में तरक्की के बायस हमारी लाइफस्टाइल में काफ़ी बदलाव आ चुके हैं। ये बदलाव ज़्यादा तौर पे हमारे बच्चों के नशोनुमा में देखने को मिलता है। जहां बच्चे पहले ज़्यादा वक्त आउटडोर गेम्स में सर्व करते थे, वहीं आज वो मोबाइल्स और कंप्यूटर्स की स्क्रीन से नहीं हटते। टेक्नोलॉजी के इस इस्तेमाल से बच्चों की ज़हनियत और जिस्मानी सेहत पे हो रहे मनफी असरात के हवाले से हम इस गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए जानते हैं सबसे पहले इफ्रा से उनके तासुरात।
जी बहुत बहुत शुक्रिया इरम। पहले हम बात करेंगे बच्चों के जिस्मानी सेहत के बारे में। जैसा कि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देख सकते हैं, मोबाइल फ़ोन के ज़्यादा इस्तेमाल से बच्चों की आंखों की बीनाई पर असर पड़ सकता है। उसके अलावा काफ़ी वक्त तक झुक कर फ़ोन की तरफ देखने से गर्दन के जोड़ों में तकलीफ़ की शिकायत बच्चे ज़्यादा कर रहे हैं और कलाई और उंगलियों में भी असर देखा जा सकता है।
काफ़ी देर तक एक जगह बैठे रहने से आजकल के बच्चों में काहिली के साथ साथ मोटापा बढ़ रहा है, जिससे डायबिटीज़, बीपी, दिल की बीमारियां बढ़ रही हैं। जैसा कि हम देख सकते हैं, एंजाइटी और जहनी दबाव बच्चों में ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से बच्चे बहुत एग्रेसिव हो रहे हैं। नींद की कमी बच्चों में ज़्यादा महसूस की जाती है। बच्चों का एक स्लीपिंग साइकिल दिन ब दिन चेंज होता जा रहा है, उसकी वजह से उनके सलूक में भी बदलाव आ जाता है। उसके अलावा हम बात करेंगे स्क्रीन टाइम के बारे में। पहले जैसा कि हम देख सकते हैं, पिछले 5 सालों से जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का दौर बढ़ रहा है, मीडिया में तब्दीलियां आ रही है, टैबलेट्स और स्मार्टफोन्स का इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा है। उसके अलावा फैमिलीज़ में भी उनकी अवेलेबिलिटी ज़्यादा बढ़ रही है। फैमिलीज़ हमारे लिए वो चीज़ें अवेलेबल रख रही है, जिसकी वजह से बच्चे ज़्यादा वक्त स्क्रीन पे गुजारते हैं।
बहुत शुक्रिया इफ्रा, आपने बहुत सही कहा कि स्क्रीन टाइम हमारा बढ़ता जा रहा है क्योंकि अवेलेबिलिटी जो है फैमिलीज़ हमारे स्क्रीन्स और हमारे टैबलेट्स और मोबाइल फ़ोन्स की अवेलेबिलिटी बढ़ती जा रही है। इस हवाले से एक अहम पॉइंट ये उठता है कि हमारे वालिदैन का क्या रोल रहता है, बच्चों को कितना वो टैबलेट्स और मोबाइल्स फराहम करे। इस पहलू पे हम अंसार से पूछना चाहेंगे कि अंसार, आपके क्या तासुरात है इस बारे में कि वालिदैन का क्या रोल रहता है?
जी, बहुत शुक्रिया इरम वक्त देने के लिए। देखिए, इस सिलसिले में मैं दो बातें कहना चाहूँ। एक बात यह है कि अगर हम वालिदैन की बात करें, अपने बच्चों को तरबियत देने के हवाले से वो दो चीज़ें कर सकते हैं। या तो वो ज़्यादातर बच्चों को ज़्यादा केयर दे सकते हैं, जिसके हवाले से बहुत सारी चीज़ें हमें समाज में अभी भी देखने को मिलती हैं। बहुत सारे मनफी असरात उसकी वजह से पड़ सकते हैं। हमारे सोसाइटी समाज में हमने देखा है कि बच्चों के अंदर एग्रेसिव जो है चीज़ें बहुत उभर रही हैं। मतलब इस तरह के मसाइल हमारे समाज में अभी देखने को मिल रहे हैं और इसके साथ साथ और भी कई सारे मसाइल इसके साथ जुड़े हैं। जैसे कभी ऐसे मुश्किलात घर में होते हैं माँ बाप के दरमियान, वो अपने आसपास जितने भी उनके बड़े होते हैं, बड़े बुज़ुर्ग होते हैं या आपस में अपनी जो उनकी अहलिया होती हैं उनके साथ अगर वो किसी तरह के गलत लहजे का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से भी बच्चे की ज़हनी नशोनुमा पर बहुत ज़्यादा गलत असर पड़ता है। तो हमें रिसेंटली अगर हम देखें, नज़र दौड़ाएँ, पिछले कई सालों से जो कोविड नाइन्टीन की वजह से मुख्तलिफ मसाइल समाज में उभर कर सामने आए, जिनमें जो वालिदैन हैं उन्होंने अपने बच्चों के साथ कभी गलत रवैया इस्तेमाल किया, कभी ऊंचे लहजे में बात की, कभी अपने अहलिया के साथ एक शौहर ने गलत लहजे में बात की, तो उसकी वजह से जो बच्चे हैं उनके ज़हनी नशोनुमा पर बहुत ज़्यादा गलत असर पड़ रहा है। तो उस पर माँ बाप का यही रोल होना चाहिए कि वो कोशिश करें कि अपने बच्चों के सामने इस तरह की बातें ना दोहराएं जिसकी वजह से उनके ज़हनी नशोनुमा पर बहुत ज़्यादा गलत असर पड़ रहा है। इसके अलावा भी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे समाज में इस वक्त दरपेश हैं, जैसे आ, हम आ, ज़्यादा अपने बच्चों को इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं, लेकिन उसकी आड़ में हम ये चीज़ भूल जाते हैं कि उस इंफॉर्मेशन देने के चक्कर में हम बहुत सारे उनको गलत चीज़ें थमा देते हैं अपने हाथों में। जैसे हम मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं तो उनकी वजह से हमें उसके साथ साथ ये भी ध्यान रखना चाहिए कि हम अपने बच्चों को इन्फॉर्मेशन का जो ये एक इन्फिजार है, एक धमाका है इंफॉर्मेशन का, हम उनको दे तो रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमें ये भी देखना है कि आने वाले वक्त में इसका क्या असर पड़ सकता है, जिस पे हमें तवज्जो मरकूज़ करने की ज़रूरत है।
बहुत शुक्रिया अंसार। जैसा कि आपने बात कही इंफॉर्मेशन, हमें अपने बच्चों तक इंफॉर्मेशन तो पहुंचानी है, लेकिन वालिदैन गलत चीज़ें उन्हें हाथ में पकड़ा देते हैं। बिल्कुल सही कहा आपने। यहाँ पे मेरे जहन में एक बात आ रही है कि इंफॉर्मेशन देने का एक अच्छा तरीका ये भी है कि हम उन्हें मोबाइल और टैबलेट उनके हाथ में थमाने के बजाय उनके हाथ में किताबें क्यों ना थमा दें, है ना? तो इस पहलू पे मैं चाहूँगी कि सनवर थोड़ी रोशनी डाले।
शुक्रिया इरम। इस बात में कोई दोहराई नहीं है कि जब से आईटी रिवॉल्यूशन हुआ है तो दुनिया भर में जो लोगों की, खास करके बच्चों की जो पढ़ने की रुचि है, उसमें एक भारी गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि लोग आजकल ज़्यादा सोशल मीडिया पे या चैटिंग पे या ब्राउजिंग करते हुए ज़्यादा टाइम व्यतीत करते हैं। क्योंकि लोगों की ये भी लगता है, एक मिसकंसेप्शन भी है कि लोगों को लगता है कि इन्फॉर्मेशन जो है सिर्फ किताबों से ही नहीं मिलती, आजकल लोग इंटरनेट से भी ले सकते हैं, क्योंकि एक इजी प्रोसेस होता है। लेकिन ये भी एक पहलू है कि किताब के जो किताबों का एक योगदान जो है वो सिर्फ इंफॉर्मेशन देना ही नहीं होता है कि जैसे कहावत है कि एक पढ़ा लिखा व्यक्ति जो है एक बेहतर समाज का निर्माण करता है। तो किताबें जो है सिर्फ इंफॉर्मेशन नहीं देती है, ये, ये एक इंसान को परिपक्व बनाती है, एक चरित्र निर्माण करता है व्यक्ति का, ये हमें एक सामाजिक दृष्टिकोण देती है और एक लैंग्वेज पे भी एक, एक अच्छा भला कमांड जो है ये देती है।
जी, बहुत शुक्रिया सनवर। फ़हद मुझे हाथ से सिग्नल कर रहे हैं कि वो इस बारे में और थोड़ा कुछ ऐड करना चाहते हैं। जी फ़हद, बिल्कुल।
जैसा कि हम सब जानते हैं कि किताबों को इंसान का एक सच्चा दोस्त भी कहा जाता है और ये सिर्फ एक मुहावरा ही नहीं बल्कि एक हकीकत भी है। अगर हम आज के दौर की बात करें तो ये कहना गलत नहीं होगा कि लोगों में किताबें पढ़ने का जो जज्बा है वो बहुत कम देखने को मिल रहा है। इसके बहुत सारे वजूहात हैं, जैसे कि जदीदी टेक्नोलॉजी का आना और पब्लिक लाइब्रेरीज़ का ना होना, वो भी बहुत सारे रीज़न्स इसके हैं। अगर हम पुराने ज़माने की बात करें, जैसे कि जब हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं थी, उस टाइम लोगों को किताबें पढ़ने के बगैर कोई और ऑप्शन नहीं रहता था। फिर लोगों का जो रुझान है वो किताबों की तरह ज़्यादा देखने को मिलता था। लेकिन अगर हम आज की दौर की बात करें तो टेक्नोलॉजी की वजह से हमारी किताबें पढ़ने की फ़ुर्सत छिन चुकी है। किताबें पढ़ना खाली इंसान का शौक़ नहीं है, बल्कि ये इल्मियत हासिल करने का एक बेहतरीन ज़रिया है, क्योंकि किताबों से जो इल्म हमें हासिल होता है वो किसी टेक्नोलॉजी से नहीं हासिल हो सकता है। जो एक रीज़न है जिसकी वजह से हमारे मुआशरे में रीडिंग कल्चर का जो एक हैबिट था वो थोड़ा सा डिमिनिश हो गया, और इसकी ये वजह है कि हमारे माँ बाप जो यहाँ पे हैं वो बच्चों को किताबें थमाने के बजाय उनके हाथों में टैबलेट, स्मार्टफोन्स देते हैं, जिसकी वजह से बच्चों का जो रुझान किताबों की ओर है वो बहुत ही कम होता जाता है। वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों के हाथों में स्मार्टफोन्स के बजाय एक किताब थमा दे, जिसकी वजह से रीडिंग का जो सेंस होता है वो इनकलकेट हो सकता है। Like they they need to instill that habit of this reading culture in their kids.
काफ़ी फ्रूटफुल डिस्कशन चल रहा है हमारा आ, लेकिन इसमें हम एक और पहलू जोड़ना चाहते हैं। हमने तो इस बारे में काफ़ी बात की कि टेक्नोलॉजी के क्या मनफी असरात है, लेकिन टेक्नोलॉजी ने हमें बहुत सारे जो है पॉजिटिविटीज़ भी है टेक्नोलॉजी के। तो इस हवाले से अंसार कुछ कहना चाह रहे हैं। अंसार, आप बात करें।
जी, बहुत शुक्रिया इरम। जिस तरह से हम सब ने इस सिलसिले पे बात की कि टेक्नोलॉजी के बहुत सारे मनफी असरात हैं, लेकिन साथ साथ इसके बहुत से फ़ायदे भी हैं और जिस समाज में हम इस वक्त रह रहे हैं ये वो समाज है जहाँ पे हमें टेक्नोलॉजी को भी अडॉप्ट करना है। हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि सभी चीज़ें ठीक तरह से चल पाएँ।
बहुत बहुत शुक्रिया अंसार। बिल्कुल जैसा आपने बिल्कुल सही कहा, हम कहते हैं excess of everything is very bad, तो हमें एक लिमिटेशन रखनी चाहिए। बिल्कुल सही। इसी पे थोड़ा सा ऐड करना चाह रही है इफ्रा। इफ्रा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया इरम। जैसा कि फ़हद ने इससे पहले बात की हैबिट पे, तो मैं हैबिट के बारे में बोल सकती हूँ कि बच्चों में हम देख सकते हैं कि ईटिंग हैबिट जो है दिन ब दिन चेंज हो रहा है इस मोबाइल फ़ोन के आने से। मतलब बच्चे तब तक खाना भी पसंद नहीं करते जब तक उनके हा, हाथ में फ़ोन ना थमा दिया। तो इसमें पेरेंटिंग का बहुत एक अहम रोल अदा होता है कि हमारे पेरेंट्स को चाहिए कि वो एक सेपरेट टाइम लिमिट रखे बच्चों के लिए कि वो उस स्क्रीन पे एंजॉय करे।
बहुत शुक्रिया इफ्रा। सनवर हमारे साथ मौजूद है और सनवर राजस्थान से ताल्लुक़ रखते हैं। क्या आपको लगता है एक कंपैरिजन अगर आप क्रिएट कर सके कल्चरल डिफरेंसेस जो राजस्थान में और यहाँ पे है, क्या स्क्रीन टाइम वहाँ भी बच्चों में इतना ही देखा जाता है, क्या टेक्नोलॉजी का इतना ही यूज़ किया जाता है या फिर कोई लिमिटेशन सेट होती है, कैसा क्या आपको डिफरेंसेस नज़र आती है?
देखिए, अगर यूज ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अगर बात करें तो ये तो एक यूनिवर्सल फिनोमिना है, तो कोई भी जगह अछूती नहीं है। लेकिन रिलेटिवली जो मुझे लगता है कि जो राजस्थान में जो है वो पढ़ने का कल्चर थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पे आपको हर जगह पे पब्लिक ही नहीं बल्कि प्राइवेट लाइब्रेरी भी मिल जाएगी। और उसका एक बड़ा कारण ये हो सकता है कि एक कोच, कोचिंग कल्चर जो है वो बहुत ज़्यादा है, जो मतलब आसपास के राज्यों से और बड़े दूर दराज के इलाकों से लोग वहाँ पे पढ़ने के लिए आते हैं। तो आपको हर गांव मोहल्ले के अंदर अगर पब्लिक नहीं तो प्राइवेट लाइब्रेरी कोई ना कोई मिल ही जाएगी। तो वो मुझे लगा कि यहाँ पे वो इतना नहीं है, उसके कारण कई हो सकते हैं, सामाजिक हो सकता है, राजनीतिक हो सकता है और आउटिंग का टाइम भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे मतलब एक नाइट कल्चर भी हो जाती है तो पढ़ने के लोग देर रात तक चले जाते हैं।
जी सनवर, शुक्रिया बहुत बहुत आपका। और बिल्कुल सही कहा आपने, आपके यहाँ लाइब्रेरीज़ का कल्चर है जिस वजह से लोगों का रुझान भी है पढ़ाई की ओर। हमारे यहाँ भी लाइब्रेरीज़ तो है लेकिन उतनी फंक्शनल नहीं है। नाइट लाइफ का आपने जिक्र किया, वो भी यहाँ नहीं है, लेकिन लाइब्रेरीज़ की ओर रुझान बहुत कम है यहाँ लोगों का। और मुझे लगता है इसमें बहुत ए, एक अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं हमारे वालिदैन, जो अपने बच्चों को उन लाइब्रेरीज़ में लेके उनको उन लाइब्रेरी से मुतारिफ़ करा सकते हैं और उनको किताबें उनके हाथ में दे के उन्हें पढ़ाई की रीडिंग कल्चर की ओर तवज्जो उनकी जो है वो ले सकते हैं। साथ ही एक और चीज़ मैं ये भी ऐड करना चाहूँगी कि अगर हम मोहल्ले लेवल पे, मोहल्ला कमिटीज़ हमारी होती है, अगर उसी लेवल पे एक रीडिंग क्लब जो है जगह जगह मोहल्लों में खोले जाए तो हमारे जो बच्चे हैं जो फ़ोनों पे फ़ोनों में घुसे रहते हैं, वो अगर चाहे तो वो उन रीडिंग क्लब्स में जाके वहाँ पे किताबें पढ़ सकते हैं, उनको किताबें मुहैया की जा, की जा सकती है और वो वो पढ़ सकते हैं। जी, इस डिस्कशन को हम जितना भी इस पे बात करें वो कम रहेगी, लेकिन हाँ, इससे हमें आज ये पॉइंट तो ज़रूर हमें समझ में आया कि कितना ज़रूरी है टेक्नोलॉजी को एक लिमिट में यूज़ करना और कितना ज़रूरी है कि रीडिंग कल्चर हम अपने बच्चों में इनकलकेट करें। खैर, यहाँ पे हम अपने इस डिस्कशन को इख्तिताम पजीर करना चाहेंगे और हम अब चलते हैं स्टूडियो में तबरेज़ के पास। जी Tabrez, thank you so much, over to you.
बहुत बहुत शुक्रिया इरम, इस डिस्कशन को हमारे सुनने वालों तक पहुंचाने के लिए। बहुत अच्छा लगा ये डिस्कशन सुनकर और कहीं ना कहीं कुछ बातें सामने आई हैं जहां पर बच्चों के साथ साथ माँ बाप भी इसमें पूरे पूरे जिम्मेदार हैं। हमें सोचना पड़ेगा कि हमें आगे क्या करना है अपनी नस्ल को, अपने बच्चों को बेहतर जिंदगी देने के लिए। अब बढ़ते हैं आगे और अगला सेगमेंट हमारा होता है लोकल टैलेंट, और लोकल टैलेंट लेकर हमारे साथ हैं अनिका। अनिका।
शुक्रिया तबरेज़। अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं अनीका आज के लोकल टैलेंट सेगमेंट में आपका इस्तकबाल करती हूँ। मेरा ताल्लुक मरकज़ी जामिया कश्मीर के convergent journalism Department से है। आज के इस सेगमेंट के हमारे साथियों से मेरी गुजारिश है कि वो अपना तारुफ दें, लेकिन उससे पहले एक बात मैं आपसे कहना चाहूँगी। हमारे पहले सेगमेंट के एक साथी हमारे साथ फिर से जुड़े हैं। उनकी आवाज़ इस कदर अच्छी है कि हमें उन्हें दूसरे सेगमेंट में लाना पड़ा।
आदाब सामीन, मेरा नाम अबरार बुखारी है और मैं convergent journalism Department का स्टूडेंट हूँ।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है उर्वत वुस्का, मैं श्रीनगर के सैदा कदल इलाके से ताल्लुक़ रखती हूँ और अभी मैं यहाँ ज़ेर तालीम हूँ Central University में। मैं मास्टर्स इन convergent journalism कर रही हूँ।
अस्सलाम वालेकुम सामीन, मेरा नाम है अंसार हुसैन, मैं ज़िला बडगाम के बुनहामा गांव से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं यहाँ Central University of Kashmir के चौथे सेमेस्टर में इस वक्त ज़ेर तालीम हूँ।
शुक्रिया अबरार, शुक्रिया उर्वत और शुक्रिया अंसार।
तो आज के इस सेगमेंट का मकसद है कि हम अपने बीच के लोकल टैलेंट को सराहें, उन्हें एक प्लेटफॉर्म दें, जिसके लिए हम All India Radio के शुक्रगुजार हैं। तो अबरार, पहले मैं आपको दावत देना चाहूँगी जो हमारे लिए एक गाना गाएंगे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो गाना मैं गाने जा रहा हूँ, ये हाल ही में एक बॉलीवुड के मशहूर गुलूकार, जिनका नाम के के कृष्ण कुमार कुन्नत था, तो वो गुजर गए और ये उनको एक छोटा सा ट्रिब्यूट है। गाने का नाम है तुझे सोचता हूँ, फ्रॉम the movie जन्नत।
तुझे सोचता हूँ मैं शाम सुबह, इससे ज्यादा तुझे और चाहूँ तो क्या। तेरे ही ख्यालों में डूबा रहा, इससे ज्यादा तुझे और चाहूँ तो क्या। मेरी धड़कनों में ही तेरी सदा, इस कदर तू मेरी रूह में बस गया। तेरी यादों से कब रहा मैं जुदा, वक्त से पूछ ले वक्त मेरा गवाह। बस सारे गम में जाना संग हूँ तेरे, हर एक मौसम में जाना संग हूँ तेरे। अब इतने इम्तिहान भी ना ले मेरे, तू मेरा ठिकाना मेरा आशियाना, ढले शाम जब भी मेरे पास आना। है बाहों में रहना कहीं अब न जाना, हूँ महफूज इनमें बुरा है जमाना। बस सारे गम में जाना संग हूँ तेरे, हर एक मौसम में जाना संग हूँ तेरे। अब इतने इम्तिहान भी ना ले मेरे।
बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया अबरार, आपके इस गाने का या आपके इस टैलेंट का क्या कहना। अब मैं उर्वत को दावत दूंगी जो अपनी लिखी हुई गज़ल हमारे सुनने वालों के लिए पेश करेंगी।
इससे पहले कि मैं गज़ल पढ़ूँ, एक गज़ल है मेरी और उसका मतला पेश करना चाहूँगी। न बनता है कोई यूसुफ सरे बाज़ार होने से, न बनता है कोई यूसुफ सरे बाज़ार होने से, जुलेखा मिल नहीं जाती सिर्फ रुखसार होने से, ज़ख्म दिल पे खाने से कोई आशिक नहीं बनता, मुकम्मल इश्क होता है जिगर के पार होने से। अब मैं अपनी जो गज़ल है वो पेश करना चाहूँगी। तशना लब हूँ हर सू मुझको सराब लगता है, तशना लब हूँ हर सु मुझको सराब लगता है, मुझको क्यों अब सब ये जैसे ख्वाब लगता है। दुन पे अब साकी के मुझको रक्स करना है, दुन पे अब साकी के मुझको रक्स करना है, इश्क हो तो धड़कनों में रबाब लगता है। चाँद तारे फूल शबनम हो गए खामोश, चाँद तारे फूल शबनम हो गए खामोश, उनको तो मेरा ही तो इंतखाब लगता है। वसल हो तो रूह भी हो जाए बेनकाब, वसल हो तो रूह भी हो जाए बेनकाब, जिस्म तो बस दरमिया एक हिजाब लगता है। उनके नम पलकों के नीचे बहता रहा लहू, होने वाला अब ये शहर ज़ेर आब लगता है। अब जो मैं गज़ल पेश करना चाहती हूँ ये मैं खुद को भी डेडिकेट करना चाहती हूँ और तमाम औरतों को भी। है जिससे बाग में महक गुल का वो खार हूँ, है जिससे बाग में महक गुल का वो खार हूँ, कहीं मैं कहकशा कहीं मैं आबजार हूँ, किसी के आखिरी पैगाम का मैं इंतखाब, किसी के आखिरी पैगाम का मैं इंतखाब, कहीं बन के हूँ पैमाना कहीं मैं बस खुमार हूँ। कि मेरा अक्स भी बिल्कुल है दरिया की तरह रवां, कि मेरा अक्स भी बिल्कुल है दरिया की तरह रवां, कहीं मैं हूँ रुका कहीं मैं बेकरार हूँ। गूंजती हो जिसकी जार अर्श फर्श में, कहीं बन के लैला मैं मजनू की पुकार हूँ। कि अब अपनी भी ज़ात होती मुझे नहीं मयस्सर, कभी होगा ख़त्म न जो वही इंतज़ार हूँ। शुक्रिया।
शुक्रिया उर्वत, शुक्रिया उर्वत। मेरे पास तो लफ्ज़ ही नहीं रहे कि मैं आपकी तारीफ़ में क्या कहूँ। अब हम चलते हैं अंसार के पास जो हमारे लिए गाना गाएंगे।
जी बहुत शुक्रिया अनिका। आँखों में रहा दिल में उतर कर नहीं देखा, आँखों में रहा दिल में उतर कर नहीं देखा, कश्ती के मुसाफिर ने समंदर नहीं देखा, कश्ती के मुसाफिर ने समंदर नहीं देखा।
बेवक्त अगर जाऊँगा सब चौंक पड़ेंगे। बेवक्त अगर जाऊँगा सब चौंक पड़ेंगे। एक उम्र हुई दिन में कभी घर नहीं देखा। एक उम्र हुई दिन में कभी घर नहीं देखा। कश्ती के मुसाफिर ने समंदर नहीं देखा। आँखों में रहा दिल में उतर कर नहीं देखा। बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया अंसार। अब आखिर में मैं आप सबसे एक बात कहना चाहूँगी। Your talent is God's gift to you. What you do with it is your gift back to God. आज का ये सेगमेंट मुकम्मल हुआ जाता है। चलते हैं वापस स्टूडियो में तबरेज़ के पास। शुक्रिया तबरेज़।
बहुत बहुत शुक्रिया अनिका इस लोकल सेगमेंट के लिए, बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारी आवाज़ें और बहुत ही शानदार पोएट्री सुनने को हमें मिली, बहुत अच्छा लगा। तो सामीन, आप देख रहे हैं कि हमारे पास कितना टैलेंट है, सिर्फ ज़रूरत है इन्हें मौका देने की, और वो मौका All India Radio Srinagar बखूबी दे रहा है। तो आइए अब बढ़ते हैं अपने आखिरी सेगमेंट की ओर, जिसका नाम है दिल की बात। और दिल की बात के लिए हमारे साथ जुड़ चुकी हैं मशकूरा। मशकूरा,
बहुत बहुत शुक्रिया तबरेज़ आपका। अस्सलाम वालेकुम, मैं मशकूरा खान ले चलती हूँ अपने सामाइन को इस प्रोग्राम के आखिरी यानी थर्ड सेगमेंट में, जिसका नाम है दिल की बात, जिसमें हम अपने स्पीकर्स से उनके दिल की बात जानेंगे अपनी सोसाइटी के हवाले से। आपको क्या लगता है कि आने वाले सालों में हमारी सोसाइटी किस सिम्त में जा रही है, यानी किस डायरेक्शन में जा रही है?
मैं अनिका, पिछले दो साल ग्लोबल पैंडेमिक ने हमारी सोसाइटी को कहीं पीछे खींच दिया है। वो आगे जाने के बजाय कहीं पीछे आ गई है। मुझे लगता है कि अब हमें उससे आगे लेना चाहिए। अब बात करेंगे, कहीं ना कहीं हम आजकल बच्चों को रोकते टोकते हैं टेक्नोलॉजी के लिहाज से, उनकी बदतमीज़ियों के लिहाज से, पेरेंटिंग, रॉन्ग पेरेंटिंग, मतलब ये बहुत ज़्यादा अलग शोबे हैं जिसमें हम अगर बोलेंगे सोसाइटी कहीं बिगड़ रही है, कहीं बन रही है। लेकिन अगर हम ओवरऑल देखें, कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी जो है दस साल पीछे जा चुकी है। तो हमारा फ़र्ज़ है हम टेक्नोलॉजी को साइड पे रखकर अपनी मॉरल एजुकेशन पे ध्यान दें। बच्चों में एक वो क्यूरियोसिटी डेवलप करवाएं कि उन्हें ज़िंदगी में आगे जाना कहाँ है, करना क्या है, क्योंकि उनके ज़िंदगी के 2 साल तो चले गए, ये वापस नहीं आएंगे। तो इसलिए बेहतर है उनके आने वाले 20 सालों के हम ऐसे उनकी अपब्रिंगिंग करें, उन्हें एक ऐसा, क्योंकि हमारी कल हमारे बच्चे हैं। हम, मैं आपको नहीं बोल सकती हूँ जी 40-50 ईयर ओल्ड के लिए मैं कुछ कहूँगी, हालांकि वो भी हमारी सोसाइटी का इम्पोर्टेंट पार्ट है, मगर हमारा कल हमारे बच्चे हैं। इसीलिए उनके आने वाले 20 सालों के लिए कुछ ऐसा हमें कलेक्टिवली करना है ताकि कल को वो ऐसा ना कहें कि किन लोगों ने हमारे लिए एक जहन्नुम हमारे लिए रखा है। इसीलिए मुझे लगता है हमें एक अच्छा स्टेप लेना चाहिए हमारी सोसाइटी के लिए। Thank you.
जी, मैं अंसार हुसैन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। उर्दू में एक कहावत है, कौवा चला हंस की चाल, वो अपनी चाल भी भूल गया। हमारे समाज में क्या मसले मसाइल इस वक्त हैं कि हम ब्लाइंडली चीज़ों को इमिटेट करते हैं और उसकी वजह से बहुत सारे मुश्किलात आने वाले वक्त में वक्त में हमें पेश आ जाते हैं। कश्मीरी में इसी तरह एक मशहूर कहावत है, कोकर तचान पूत हिचान। माँ बाप, बड़े बुज़ुर्ग जो भी कहते हैं, जो बच्चे होते हैं वो वही सीखते हैं उनसे। हमारी यही कोशिश होनी चाहिए कि हम जो भी करें सोच समझ के करें। हम जब भी बात करें तो कम से कम एक दो बार सोचें कि हम क्या बात करने जा रहे हैं, इससे हमारे आने वाले जनरेशन पे, आने वाली जो वक्त में तलबा व तालिबात हैं जो इस समाज में हमारे साथ आगे काम करेंगे, उन पे इसका क्या असर पड़ेगा। हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम हर बार इस चीज़ को ये समझें कि हमारे समाज में एक किस्म की जंग चल रही है और वो जंग है नरम जंग। वो हमारी टेक्नोलॉजी के ज़रिए एक जंग है जो हमें आ, हमारे ऊपर मुसलत कर दी गई है और हमें इस जंग के लिए तैयार होना चाहिए कि हम इस जंग को, यहाँ हमारे पास इस तरह का सामान होना चाहिए कि इस, हाँ, इस जंग के ख़िलाफ़ हम लड़ सकें। और वो सामान हमारे लिए कौन सी चीज़ें मुहैया करेंगे? वो हमारे लिए तालीम मुहैया करेंगी, किताबें पढ़ना मुहैया करेंगे और इसी के साथ साथ बाकी जितने भी मसले मसाइल हैं वो उन चीज़ों को हम तभी आ, आगे आ, आ, मात दे सकते हैं, हम उनको नकार सकते हैं अपने इल्म की बुनियाद पे।
जी, मेरा नाम इरम है और मैं अपने दिल की बात रखना चाहती हूँ एजुकेशन सिस्टम के हवाले से। जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है कश्मीर का, मशकूरा आप देखें कि आज 2022 है और अभी भी हम एज वालिदैन अपने बच्चों को बोल रहे हैं कि तुम रटिव मेडिकल, तुम रटिव नॉन मेडिकल। लेकिन अगर आप देखें जो तरक्की याफ्ता ममालिक है ना, वहाँ पे बच्चों को वो सब्जेक्ट्स पढ़ने के लिए रागिब किया जाता है जिसमें उनका रुझान हो, जिसमें वो टैलेंट, उनके टैलेंट को देखा जाता है और फिर उनको वो सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। अगर हम एज अ सोसाइटी भी ये करना शुरू करें ना कि अपने बच्चों का टैलेंट ढूंढे कि उनका टैलेंट किस में है और उनको उसी डायरेक्शन में उनको आ, उनको उनकी गाइडेंस करें, तो मुझे लगता है एज अ सोसाइटी हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं। जी शुक्रिया।
आ, मेरा नाम है उर्वतुल वुस्का और मेरे दिल की बात ये है कि जब हम वेस्टर्नाइजेशन की बात करते हैं या जब हम बात तरक्की की करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कि आ, जो वेस्टर्न लिबास है वो पहन लेना एक जब हम वेस्टर्न लिबास पहनते हैं तो हम सोचते हैं कि हम उनके जैसे हो गए, शायद ये तरक्की है। हाँ, वो एक पहलू हो सकता है कि हम अपने बच्चों को जो है वो आज़ादी दें कि वो क्या पहनना चाहते हैं, लेकिन सबसे बड़ी आज़ादी जो होती है वो सोच की आज़ादी होती है। मुझे लगता है कि जहाँ तक हमारे समाज की बात है, समाज बनता है फैमिली से और फैमिली बनती है एक यूनिट से, एक अफराद से। तो एक अफराद की सोच क्या है वही डिक्टेट करती है अपनी सोसाइटी और वही कल को अपने नेशन को रिप्रेजेंट कर सकता है। तो हम कहीं ना कहीं अगर देखेंगे आज भी, इतने सालों बाद भी अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं हम अभी भी अपनी सोचों में जो है वो कैद हैं। तो हमें उस सोच से बाहर निकलना है और उसमें सबसे अहम चीज़ जो है वो है औरतों को आज़ादी देना, वुमेन एम्पावरमेंट। और वो कौन आज़ादी देगा? हमें आमतौर पर लगता है जब हम फेमिनिज्म की बात करते हैं तो हमें लगता है कि हमें मर्दों के साथ जंग छेड़ देनी है, लेकिन अगर हम बज़ाहिर अपनी सोसाइटी को देखें तो सबसे ज़्यादा जो जुल्म होता है ना औरतों के साथ, वो औरतें ही करती है। तो इस वजह से हमें देखना चाहिए कि अगर मेरी बेटी, उसको मैं कोई हुकूक देती हूँ और उसको दिए भी जाते हैं हमारी सोसाइटी में, उसको फराहम होते हैं, उसको वही लिबास पहन पहनाया जाता है जो वो पहनना चाहती है, वो वही चूज़ करती है जो उसको चूज़ करना होता है, लेकिन जब वो ससुराल आती है तो उसकी जो आ, आ, सोच है वो कैद हो जाती है कहीं ना कहीं। इसलिए यहाँ जो है लेट मैरिज भी, ये भी एक सवाल है कि लेट मैरिज भी इसलिए होती है, इससे कई पहलू जो है वो जुड़े हुए हैं। लेट मैरिज इसलिए भी होते हैं क्योंकि औरतों को लगता है कि जब वो ससुराल जाएगी वो फिर पढ़ नहीं सकती हैं, वो फिर जॉब नहीं कर सकती हैं, और यहाँ बहुत सारे ऐसे केसेस हैं कि जहाँ फिर वो जॉब छोड़ देती हैं। तो इसलिए जो हम बेट जब हम बेटी को हुकूक देते हैं तो हमें अपनी बहू को भी वो हुकूक देने चाहिए, और ये नहीं है कि हमें मर्दों के साथ जो है वो जंग छेड़नी है, बल्कि दोनों एक जो एक गाड़ी के जो है दो पहिए हैं, तो इकट्ठे मिलकर हम काम करें और अपनी सोच को पहले आज़ाद करें, फिर दूसरी जो चीज़ें हैं उन पे बात करें।
Thank you Mashkura for giving me this opportunity to speak here. मैं फ़हद खान। हम जब भी सोसाइटी की बात करते हैं, हम बोलते हैं कि सोसाइटी में ये चेंज आनी चाहिए, ये चेंज या वो चेंज आनी चाहिए, लेकिन हम अपने आप को चेंज नहीं करना चाहते हैं क्योंकि हम सोसाइटी लोगों से बनती है। सोसाइटी का जो ग्रास रूट लेवल है वो हम लोग हैं, और हम लोग जब तक अपनी अपने आप में एक चेंज नहीं लाएंगे कि सोसाइटी को ऊपर तक ले जाएं, तब तक हम सोसाइटी को ये नहीं सोच सकते हैं कि सोसाइटी आगे जाएगी।
आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। हमें उम्मीद है कि आपसे इंस्पायर हो गए हमारी आने वाले नस्लें जो है इस डिफरेंट फील्ड्स को एक्सप्लोर करेगी। Thank you, thank you very much. हम चलते हैं वापस स्टूडियो में तबरीज़ के पास।
तो सामीन, यहाँ पर इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है आज का ये प्रोग्राम। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाक़ी होंगे एक और यूनिवर्सिटी, एक और कॉलेज और कुछ नए तलबा तलबात के साथ। तब तक के लिए आप सबका और हमारा अल्लाह हाफिज़।